Diversity in the living world, जीव जगत में विविधता। NCERT biology क्लास 11th और 12th टोटल 10 यूनिट में बटे हैं, 5 यूनिट 11th में और 5 यूनिट 12th में। NCERT के रिसेंट Revision के अनुसार सब मिलाकर लगभग 32 चैप्टर्स हैं और हर यूनिट में एवरेज 2 से लेके 6 चैप्टर के आसपास हैं। पुराने NCERT में टोटल 38 चैप्टर्स थे 11th और 12th में, लेकिन 2023 के NCERT में कुछ चीजें कम कर दी गई, कुछ चीजें हटा दी गई। NCERT 11th का सबसे पहला यूनिट है diversity in the living world, यानी जीव जगत में विविधता। डाइवर्सिटी या विविधता का मतलब है किसी क्षेत्र विशेष में पाई जाने वाली चीजों की विभिन्नता, कितने अलग-अलग तरह के जीव उस क्षेत्र विशेष में पाए जा रहे हैं, उसे डाइवर्सिटी बोलेंगे। इस यूनिट का नाम diversity in the living world है, यानी इस यूनिट में हम चीजों की डाइवर्सिटी Explore करेंगे। इस यूनिट में 4 चैप्टर्स हैं, the living world, biological classification, plant kingdom और एनिमल किंगडम। इस यूनिट के शुरुआत में बताया जा रहा है biology लाइफ फॉर्म्स और लिविंग प्रोसेसेस की विज्ञान है। लाइफ फॉर्म्स यानी जीवन रचना, यानी जीव, यानी कोई जिंदा चीज। लिविंग प्रोसेस मतलब जैव प्रक्रमों से है, यानी वो प्रोसेस जो जीवों को जिंदा रखने के लिए जरूरी है, जैसे ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, रिस्पायरेशन, न्यूट्रिशन वगैरह। Living World बायोडाइवर्सिटी से भरा पड़ा है, बहुत अलग-अलग तरह के जीव हैं, पर आदि मानव भी इनएनिमेट मैटर और लिविंग में अंतर कर सकते थे, मतलब निर्जीव और सजीव की पहचान उनको भी थी। अर्ली मैन ने कुछ निर्जीव पदार्थों जैसे हवा, समुद्र, आग आदि तथा सजीव जैसे पौधा या जानवर में अंतर कर सकते थे। सभी प्रकार के निर्जीव और जीवित में उन्हें कुछ कॉमन दिखा, जो कि उनसे डर या उनसे दूर भागने के भाव पे आधारित थे। लिविंग चीजों का डिस्क्रिप्शन, जिसमें आदमी भी शामिल थे, ये काफी बाद में शुरू हुआ, क्योंकि उस टाइम की सोसाइटी की biology की समझ काफी सीमित थी, क्योंकि उस टाइम की सोसाइटी को biology के बारे में एंथ्रोपोसेंट्रिक व्यू था, मतलब सिर्फ आदमियों को ध्यान में रखकर स्टडी करते थे वो, जिसके कारण biology का ज्ञान काफी सीमित रहा। जीवों की सिस्टमैटिक और मॉन्यूमेंटल डिस्क्रिप्शन से आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर और क्लासिफिकेशन आदि की जरूरत हुई, और इस प्रकार की स्टडी से लिविंग ऑर्गेनिज्म में सिमिलरिटीज रिकॉग्नाइज हुई, बोथ हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली। हमें आज पाए जाने वाले जीवों का संबंध के साथ-साथ पृथ्वी पर बहुत पहले पाए जाने वाले जीवों के बारे में भी जानकारी हुई, हमें पता चला।
जिसके कारण हमारा अहंकार टूटा, हम थोड़े हम्बल हुए, जिससे बायोडाइवर्सिटी को बचाने को लेकर कल्चरल मूवमेंट हुए, यानी सांस्कृतिक आंदोलन हुए। इस यूनिट में दिए गए चैप्टर्स में आपको प्लांट और एनिमल के क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण के बारे में जानने को मिलेगा टैक्सोनॉमिस्ट पर्सपेक्टिव से। टैक्सोनॉमिस्ट मतलब वो लोग या वैज्ञानिक जो जीवों को बांटते हैं और उनका नाम वगैरह रखते हैं, उनकी विशेषता के आधार पर उनके उन्हें अलग-अलग ग्रुप में भी रखते हैं। NCERT biology के हर एक यूनिट के शुरुआत में इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट दिया गया। First unit diversity in the living world में हमें अर्नेस्ट मेयर के बारे में पढ़ना है। इनका जन्म 5 जुलाई 1904 को हुआ और 2005 में इनकी मृत्यु हुई। 100 साल तक इनकी जिंदगी रही। इन्हें 100 ग्रेट साइंटिस्ट में भी गिना जाता है। इनका जन्म केम्प्टन जर्मनी में हुआ। ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट थे। मेयर साहब ने हार्वर्ड 1953 में ज्वाइन किए। 1975 में रिटायर हुए एक टाइटल के साथ, Alexander Agassiz professor of zoology emeritus. अपने 80 साल के कैरियर में उनका research ornithology, taxonomy, zoogeography, evolution, systematics तथा biology की हिस्ट्री और फिलोसफी के बारे में केंद्रित रहा। और इन्होंने लगभग अकेले ही ओरिजिन ऑफ स्पीसीज डाइवर्सिटी को सेंट्रल क्वेश्चन बनाया एवोल्यूशनरी biology का, जो कि आगे सच साबित हुई। स्पीसीज के रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन वाला डेफिनेशन देने में इनका योगदान रहा। मेयर साहब को 3 प्राइज दिए गए, जिसे ट्रिपल क्राउन ऑफ biology भी बोला जाता है। 1983 में बाल्जन प्राइज, 1994 में biology के लिए इंटरनेशनल प्राइज और 1999 में Crafoord prize. The living world, तो शुरू करते हैं इस यूनिट यानी diversity in the living world का पहला चैप्टर the living world. इसे दो हेडिंग्स में पढ़ना है। First diversity in the living world, जीव जगत में विविधता, और दूसरा टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज यानी वर्गीकृत संवर्ग। इस चैप्टर के शुरुआत में बताया जा रहा है how wonderful is the living world, जीव जगत कैसा निराला है, अलग-अलग जीवों का पाए जाना कितना अमेजिंग है। कठिन से कठिन जगहों पर भी रहते हैं, चाहे वो ठंडे पहाड़ हों, डेसिड्यूअस फॉरेस्ट हों, समुद्र, फ्रेश वाटर की झीलें हों, डेजर्ट हों या गर्म पानी के झरने हों, ये सब हमें आश्चर्य में डालते रहते हैं। सर पर दौड़ते घोड़े, माइग्रेटिंग बर्ड्स, वैलीज में खिले फूल या अटैकिंग शार्क्स, ये वंडर जैसा है। इकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट तथा पॉपुलेशन के मेंबर और किसी कम्युनिटी की पॉपुलेशन के बीच के कॉन्फ्लिक्ट, यहाँ तक कि सेल में होने वाले मॉलिक्यूलर रिएक्शन से भी पता चलता है कि जिंदगी क्या है।
लेकिन इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं। पहला टेक्निकल क्वेश्चन है, लिविंग नॉन लिविंग से अलग कैसे है, और दूसरा फिलोसफिकल क्वेश्चन है कि जिंदगी का पर्पस क्या है। लेकिन हम लोग विज्ञान पढ़ते हैं तो एज ए साइंटिस्ट हम पर्पस ऑफ लाइफ के बारे में अभी नहीं जानेंगे, लेकिन ये जानने का प्रयास जरूर करेंगे कि जीव क्या है, व्हाट इज लिविंग। तो व्हाट इज लिविंग?